आज की कहानी Baat Aththni की। प्रस्तुत कहानी में समाज में व्याप्त रिश्वतखोरी की ओर ध्यान दिलाया गया है और इस कहानी में यह स्पष्ट किया गया कि अमीर वर्ग कितनी भी रिश्वत क्यों ना ले ले, वह कभी भी पकड़ा नहीं जाता है। और यदि कोई गरीब व्यक्ति होता है और यदि वह केवल अठन्नी की भी चोरी कर लेता है तो उसे अपराधी करार दे दिया जाता है। अठन्नी होती है रुपए का आधा भाग, यानी कि पचास पैसे। रसीला इंजीनियर बाबू जगत सिंह का नौकर था। वह सालों से इंजीनियर बाबू जगत सिंह के यहाँ नौकर था। उसे दस रुपये वेतन मिलता था। उसकी तनख्वाह कितनी थी? दस रुपये। गांव में उसके बूढ़े पिता, पत्नी, एक लड़की और दो लड़के भी थे। इन सब का भार उसी के कंधों पर था। इन सब के खर्चे उठाना भी उसे ही करना होता था। इसलिए वह बार-बार अपने मालिक से अपनी तनख्वाह बढ़ाने के लिए प्रार्थना किया करता था, लेकिन हर बार इंजीनियर साहब कुछ न कुछ कहकर उसे टाल देते थे और कहते थे कि कुछ दिनों बाद उसकी तनख्वाह बढ़ा देंगे। लेकिन वह बार-बार तनख्वाह बढ़ाने की मांग करता और हर बार उसकी मांग ठुकरा दी जाती। और इसके बावजूद भी वह नौकरी को छोड़ता नहीं था, क्योंकि वह जानता था कि अमीर लोग किसी पर विश्वास नहीं करते हैं। यहाँ पर रसीला वर्षों से नौकरी कर रहा था और कभी किसी ने उस पर कोई संदेह भी नहीं किया था। दूसरी जगह भले उसे यहाँ से ज़्यादा तनख्वाह मिल जाती, लेकिन इस घर से ज़्यादा आदर नहीं मिलेगा। यही सोच करके वह और किसी स्थान पर जाना नहीं चाहता था। रसीला का उनके ही पड़ोस में रहने वाले जिला मजिस्ट्रेट शेख साहब के चौकीदार जो थे रमजान, उससे गहरी दोस्ती थी। दोनों आपस में अपना सुख दुख बांट लिया करते थे। एक दिन रमजान ने रसीला को बहुत उदास देखा। रमजान ने पूछा कि तुम इतने उदास क्यों हो? और उसने उदासी का जानने कारण जानने के लिए उसके सौगंध खाने के लिए कहा। तब रसीला ने बताया कि उसका परिवार गांव में रहता है और उस पर सभी की जिम्मेदारी है, सभी का भार है और तनख्वाह उसे केवल दस रुपये मिलती है और पूरे भोजन के बाद भी घर का गुजारा पूरा नहीं हो पाता है। उस पर गांव से खत आता है कि बच्चे बीमार हैं, पैसे भेजो। रसीला के पास गांव भेजने के लिए पैसे नहीं थे और यही उसकी उदासी का कारण था। तब रमजान कहता है कि वह सालों से अपने मालिक के यहाँ काम करता है तो कुछ रुपए मांग सकता है। रसीला रमजान को बताता है कि उसने मांगे थे, लेकिन मालिक ने रुपए देने से मना कर दिया। रमजान ने अपने दोस्त की परेशानी देखी और पाँच रुपए उसे दिए।
रसीला ने धीरे धीरे करके साढ़े चार रुपये का ऋण तो चुका दिया, यानी जो उसने उधार लिए थे साढ़े चार रुपये वो तो चुका दिए और अठन्नी बाकी रह गई थी। एक दिन रसीला को अपने मालिक के रिश्वत लेने की बात का पता चलता है। रसीला ने जब रमजान को यह बात बताई कि उसके मालिक जगत सिंह ने पाँच सौ रुपये की रिश्वत ली है, तो इस पर रमजान ने कहा कि यह तो कुछ भी नहीं है, उसके मालिक शेख साहब तो जगत सिंह के भी गुरु हैं, उन्होंने भी आज एक शिकार फांसा है, हजार से कम में शेख साहब नहीं मानेंगे, यानी कि हजार रुपये रिश्वत तो लेंगे। इस तरह दोनों के ही मालिक रिश्वतखोर थे। रसीला वर्षों से इंजीनियर जगत सिंह का नौकर था, लेकिन उसने कभी भी बेईमानी नहीं की थी, परंतु इस बार यह सुनकर कि वह रिश्वत लेते हैं, भूल बस अपना अठन्नी का कर्ज चुकाने के लिए अपने मालिक के लिए पाँच रुपए की जगह उसने साढ़े चार रुपए की मिठाई खरीदी और बची हुई अठन्नी रमजान को दे करके अपना कर्ज चुका दिया। इसी आरोप में रसीला के ऊपर इंजीनियर जगत सिंह ने मुकदमा दायर कर दिया था। रसीला का मुकदमा इंजीनियर जगत सिंह के पड़ोसी शेख सलीमुद्दीन जिला मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश हुआ। जिला मजिस्ट्रेट शेख साहब अठन्नी के मामूली अपराध के लिए उसे छः महीने की सज़ा सुनाते हैं और रुमाल से अपना मुंह पोंछते हैं। यह वही रुमाल था जिसमें बांधकर रिश्वत के रुपए शेख साहब ने स्वीकारे थे। जब जिला मजिस्ट्रेट अठन्नी के मामूली अपराध के लिए उसे छः महीने की सज़ा सुनाते हैं तो रमजान का क्रोध उबल पड़ता है, क्योंकि वह जानता था कि फैसला करने वाले शेख साहब और आरोप लगाने वाले जगत बाबू दोनों बहुत बड़े रिश्वतखोर हैं, लेकिन उनका अपराध दबा होने के कारण वे सभ्य कहलाते हैं और एक गरीब को मामूली अपराध के लिए।